अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम आलू मटर पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं, बहुत ही डिलीशियस बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी रेसिपी। ये देखें, एक बड़े साइज़ की प्याज, तीन टमाटर मैंने लिए हैं, थोड़े से काजू लिए हैं। इसको हम थोड़े से ऑयल के अंदर, दो टेबल स्पून ऑयल के अंदर हम इसको चार से पाँच मिनट तक इसको हम पकाएँगे। इतना पकाएँगे कि बस थोड़े से नरम पड़ जाएँ, टमाटर भी और प्याज भी, बाकी कच्चापन इनका ख़त्म हो जाए। फिर हम इसको ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे। इससे हमारी ग्रेवी बनेगी, बहुत ही रिच सी ग्रेवी बनती है, बहुत क्रीमी टेक्सचर आता है, बहुत ही मज़े की बनती है ये। ये देखिए, हमने इसमें टमाटर ऐड किए हैं, काजू ऐड किए हैं मैंने इसके अंदर साथ साथ, और इसको हमने फ्राई करके निकाल लिया, ठंडा करने के लिए रख दिया है। अब मैं ज़ीरा डाल रही हूँ, ये मैंने ब्लेंडर में पीस लिया था, ये मैं इसके अंदर ग्रेवी डाल रही हूँ जो मैंने पीस के रखी थी। अब हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे, बहुत जल्दी बन जाती है, बड़ी क्विक सी रेसिपी है। देखिए, आलू काट के रखे हैं, मटर मैंने लिए हुए हैं, ये मैंने पनीर लिया हुआ है, हमारे यहाँ कॉटेज चीज़ के नाम से मिलता है, तो वो मैंने लिया हुआ है। ये चाहें तो आप घर में भी बना लें अपना, वो ज़्यादा बेस्ट रहता है कि जो आप ख़ुद बनाएंगे। ये देखिए, मसाला अच्छे से भुन रहा है। ये मैंने वन टी टी स्पून इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च, वन टीस्पून इसके अंदर पिसी लाल मिर्च और वन टीस्पून इसके अंदर धनिया पाउडर, वन हाफ टी स्पून इसके अंदर मैंने हल्दी पाउडर, नमक ऐड किया है मैंने इसके अंदर। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आता है, तो कोशिश करें इसको ज़रूर ट्राई करें। भुना कुटा ज़ीरा और धनिया ऐड किया है वन टेबल स्पून इसके अंदर, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आलू ऐड कर रही हूँ इसके अंदर मैं, मैंने छोटे छोटे पीस में काट के रखे थे आलू। मटर ऐड कर रही हूँ। इतनी मज़े की बनती है, आप यकीन माने बहुत ही टेस्टी लगती है। इसको कुलचे के साथ खाएं, तंदूरी नान के साथ खाएं, बहुत टेस्टी लगती है ये। थोड़ा सा इसमें पानी डाल के अब हम इतना आलू और मटर को हम गला लेंगे, फिर हम एंड के अंदर पनीर इसमें ऐड करेंगे और क्रीम ऐड करेंगे और पनीर ऐड करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। कवर कर दिया था मैंने। ये देखिए, हमारी सब्ज़ी आलू और मटर गल चुके हैं। अब हम इसके अंदर पनीर ऐड कर रहे हैं। हल्के हाथ से बिल्कुल चलाएंगे वरना पनीर टूट जाता है। बहुत संभाल के इसको बनाएंगे, बहुत ज़्यादा हम इसको पतली नहीं बनाएंगे सब्ज़ी।
थोड़ी सी इसके अंदर अदरक मैंने ऐड करी है जूलियन और क्रीम ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसके अंदर बिल्कुल एंड के अंदर और इसको भी हम मिक्स कर देंगे। क्रीम इसलिए एंड में करते हैं कि क्रीम बहुत ज़्यादा नहीं पकाई जाती, वरना क्रीम फट जाती है। ये देखें, ब्लैक पेपर मैंने भुनी, कुटी हुई डाली है इसके अंदर और इसके अंदर हरा धनिया। बहुत ही मज़े की सब्ज़ी बनती है, इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप लोगों को मिल सकें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।